आलोक शर्मा जी, आप ही से शुरुआत कर रही हूं। नए अध्यक्ष, लेकिन बातें वही पुरानी, वही आरोप पुराने, एक बार फिर से गोडसे और गांधी की बात करते हुए नजर आए। कब तक गोडसे के सहारे आगे कांग्रेस की रणनीति, राजनीति चलती रहेगी?
मुझे लगता है गोडसे एक अपनी विचारधारा के पूरी तरह से सिंबल है और गांधी जी की अपनी एक विचारधारा है और इस देश के अंदर गोडसे और गांधी जी की विचारधारा का हमेशा से टकराहट रहा है और वो टकराहट आज भी नज़र आता है और मोदी साहब के सरकार आने के बाद कहीं ना कहीं ज़्यादा हुआ है। लेकिन मुझे ऐसा लगा स्टूडियो में मुझे दो बार देखना पड़ा, IndiaTV है ना, क्योंकि मैं वो देख रहा था कठपुतली प्रधान, मैंने कहा आज ही तो हमारे प्रधान बने हैं, bjp की कुंठा तो समझ आती है, लेकिन ये पांचजन और कमल संदेश के कार्यालय में तो नहीं चला गया हूँ मैं कहीं। मतलब आज हमारे इलेक्टेड अध्यक्ष बने हैं और उसके बाद ये कठपुतली शब्द का इस्तेमाल किया जाना, ये कुंठा को बताता है कि मीडिया जगत कितना कुंठित है हमारे इस पूरी एक्सरसाइज के बाद। अब बात आती है जो आपने मूल सवाल पूछा है कि क्या होगा, कैसे होगा। आज नए अध्यक्ष हमारे आए हैं, एक मजदूर के बेटे थे और जिस तरह का उनका राजनीतिक पूरा लंबा सफ़र रहा है, वो पूरी तरह से उन्होंने पंडित नेहरू बापू से लेकर और तमाम जो कांग्रेस की विचारधाराएं रही हैं, कांग्रेस के जो अचीवमेंट्स रहे हैं, उनका सबका जिक्र किया है। और bjp की कुंठा समझ आती है। bjp के यहाँ तो वो कह रहे हैं कि साहब एक तरफ गांधी जी, राहुल गांधी जी थे, एक तरफ soniagandhi जी थे, बिल्कुल स्वाभाविक है, उनको वही नज़र आता है, एक तरफ मोदी जी और एक तरफ अमित शाह जी और नड्डा जी का हाथ पकड़ के जिस तरह से पीछे फेंक दिया जाता है, तो उनको वही चीज़ें नज़र आएंगी। आज सकारात्मक होना चाहिए, भारत लोकतंत्र है और सबसे पुरानी लोकतांत्रिक पार्टी का एक नया अध्यक्ष आया है, उस पर एक सकारात्मक चर्चा होनी चाहिए। लेकिन गोडसे की विचारधारा यही है कि किस तरह से नकारात्मक चर्चा किया जाए, किस तरह से तमाम चीज़ों को नफरत की आग में झोंका जाए। आज उन्होंने महंगाई पर बात की, बेरोजगारी पर बात की, तमाम चीज़ों पर बात की।
हम्म।
कौन सा विषय ऐसा था जिस पर बात नहीं की है? आरएसएस की एक विचारधारा है और आरएसएस मूल जननी है भाजपा की, आरएसएस मूल जननी है भारतीय जनता पार्टी की उस नफरती विचारधारा की जिसके अंदर गोली मारो, अस्सी बीस, रामजादे और तमाम तरह की चीजें हैं।
हम्म।
और वो शीर्ष नेतृत्व से लेकर यहां तक एडीआर की रिपोर्ट कहती है कि छह सौ परसेंट जिस तरह से जो विद्वेष के भाषण हैं, हेट स्पीच हैं, वो बढ़ गई। पांच दिन पहले तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है, याद होगा ना आपको, उत्तराखंड के मैटर को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर शिकायत नहीं आती उसके बावजूद हेट स्पीच के ऊपर आप सुमोटो कॉग्निजेंस लेके उस केस को बुक करें।
ठीक, ठीक, विचारधारा की लड़ाई है आलोक शर्मा जी, और आप सीधे सीधे कह रहे हैं गोडसे और गांधी विचारधारा, गोडसे विचारधारा भारतीय जनता पार्टी यानी आरएसएस को आप बीच में लाकर कह रहे हैं।
आज हालत यह एक संवेद जी
जफर इस्लाम साहब, ये आरोप कांग्रेस आप पर लगाती रहेगी कि आप गांधी को, को, को देशभक्त नहीं बताते बल्कि आप गोडसे को देशभक्त बताते हैं।
देखिए, इनके पास जब कोई मुद्दा नहीं होता है तो ऐसे ही मुद्दा उठाते हैं। आज देश की राजनीति में देखिए, कांग्रेस जो है बिल्कुल एक इररिलेवेंट पार्टी बन गई है। कोई रीजनल पार्टी भी इनके साथ अलायंस नहीं करना चाहती है, तो आप समझ सकते हैं कि इनकी स्थिति क्या हो सकती है। ऐसे में जब हार इनको सामने दिख रहा होगा सब जगह, तो उन्होंने अभी आप देखिए एक साल की पुरानी पार्टी कितने बार जो है इसके जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है नेशनल प्रेसिडेंट, कितने बार इसका इलेक्शन हुआ है, जरा बताइए। तो ये सब तो ढकोसला है, आंखों में धूल झोंकने वाली बात है कि हमने इलेक्शन कराया और नए, इसलिए कि राहुल गांधी इलेक्शन हारते हारते उसमें जो है थक गए हैं, मेरे ख्याल से हार हार के थक गए हैं, इसलिए कि अब तक 20-22 इलेक्शन तो हार चुके हैं जब से वाइस प्रेसिडेंट बने और प्रेसिडेंट बने, और प्रेसिडेंट से बाद अपने उनको खुद से छोड़ना पड़ा और अब हिम्मत नहीं है कि वापस प्रेसिडेंट बनकर पार्टी को के साख को मजबूत कर पाए, इसलिए कि लोग समझ चुका है कि कांग्रेस की नीतियों को।
हम्म।
अब अब आलोक आलोक भाई हमारे मित्र हैं, जो भी कहना है कहें, दिल से तो वो भी जानते हैं कि जो दयनीय स्थिति है कांग्रेस की, उसमें किसी को तो मोहरा बनाना था, बलि का बकरा तो बनाना ही था।
हम्म।
ऐसे में इनसे बेहतर कौन हो सकता था?
आ रही हूं मैं तहसीन जी आपके।
चुन लिया ऐसा जो गांधी परिवार के इशारे पे गांधी परिवार के इशारे पे डांस भी करता हो और हार का ठेकरा भी ले लेगा अपने पर।
तो जफर इस्लाम जी यही तो कह रहे हैं आलोक शर्मा जी कि आपको अपने अंदर ये चीजें नजर नहीं आती हैं, आपको अपने अंदर नजर नहीं आता है।
गांधी परिवार के लिए कुछ बोलेगा नहीं। हकीकत तो यह है कि रिमोट
आप कहते थे इलेक्शन नहीं होते, इलेक्शन नहीं होते, इलेक्शन भी करवा दिए और नए अध्यक्ष भी बन गया, वो भी गैर गांधी परिवार का।
नहीं, ये ये
प्राची जी 10 सेकंड दीजिएगा।
अरे भाई, इलेक्शन ये इलेक्शन ये जो है वो महज दिखाने के लिए था।
मैं आती हूँ आलोक शर्मा जी। हम्म।
इलेक्शन का कोई मतलब है? mallikarjun kharge जो जी जो बन, बनने ही वाले थे, डे वन से सबको मालूम था। यहाँ पर आलोक भाई हमारे मित्र बैठे हैं, उनको ही पता था कि खड़गे साहब ही बनेंगे, कोई और नहीं बनेगा।
ठीक। हम्म।
इसलिए कि उस पे ऐसे जो जो फर्स्ट फैमिली है गांधी परिवार का हाथ ऐसे था और इसलिए कोई और बन नहीं सकता।
हम्म।
देखिए दिग्विजय सिंह जा रहे थे, हटा दिया रास्ते से, बोला निकल जाओ।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।